ख़ाय जो होती है कि वह एक बार प्लेज जरूर यातर करें जाहे वो इंडिया में यक किसी शहर में यातरा करें लेकिन एक बार वो जरूर प्लेज में बैठें हम अकसर प्लेज को अपने घर के उपर से घुजरते हुए देखते हैं बड़ा वो plane था बेशक्से आपने अपने जीवन काल में कितने ही सारे planes देखें हवा में उड़ते हुए लेकिन आपने कभी एक चीज़ पर गौर नहीं किया होगा वह है उसका color आपने अभी तक जितने भी passenger planes देखें होंगे वो सारे ही white color के होते हैं शायद आपके दिमाग म ये सवाल आया भी ना हो कि आखिर white paint ही क्यों किया जाता है planes में लेकिन फिर भी हम आपको इसका जवाब देने वाले हैं कि आखिर क्यों passenger planes को white paint ही किया जाता है इसका सबसे पहला कारण है सूरच की गर्मी अगर देखा जाए तो अंतरिक्ष्यान के बाद में प्रिथूई में उड़ने वाले plane ही सूरच के सबसे ज़्यादा करीब रहते हैं तो सूरच की गर्मी भी उन्हें सबसे ज़्यादा जहिलनी पड़ती है और रंगों के मुका पकाबले जादा लंबा चल जाता है अन्य कलर सूरच की गर्मी को अब्सॉर्फ करते हैं और तेजी से उड़ने के कारण हावा की थपेड़ों से वो कलर जल्द ही फेड हो जाता है यानि की हलका पड़ जाता है और कलर के पेंट्स वाइट कलर की तुलना में जादा भारी ह क्योंकि वाइट कलर में ही अगर दूसरा कलर मिलाएग तो दूसरा कलर बनता है तो इस वजह से जादतर प्लेन वाइट कलर का यूज़ करते है जिसकी वजह से प्लेन काफी हलका भी रहता है और तेल की कम खपत होती है अगर paint job के पैसे की बात की जाए तो यह बिलकुल भी सस्ता नहीं है लेकिन और color के मुकाबले white color सबसे यादा सस्ता पड़ता है तो इसकी वेड़े से ही passenger plane white color को यूज करते हैं जिसकी वेड़े से उनका काफी जादा पैसा बच जाता है plane की सुरक्षा को मद्दे नजर रखते हुए white color को ही काफी सुरक्षित माना जाता है क्योंकि इसमें हम देख सकते हैं कि कहां से दुआ निकल रहा है या फिर कहां पर leakage हो रही है या फिर कहां पर तेल के अरिसाव हो रहा है जिसकी वज़े से plane की खराबी ढूणने में भी काफी जादा असानी होती है जिससे time बच जाता है अगर हम बात करें दूसरे color के planes की तो दूसरे color के planes भी होती है लेकिन उनमें ये सब बातें नहीं होती जो जो हमने आपको बताई है लेकिन इन सभी कारणों के बाद में भी एक और चीज आती है plane को बेचने के वक्त वो है resale value जब भी इन colorful planes को बेचने की बात आती है तो इनकी resale value काफी कम हो जाती है क्योंकि इनको पूरा repaint करवाना पड़ता है जिसकी वेज़े से वो अक्सर अपने planes को white ही रखते है क्योंकि जब भी किसी दूसरी airlines को वो अपने plane lease पर देते है तो वो उनका logo और नाम असानी से चाप सकते है तो यही सारे कारण है जिसकी वेज़े से हम अक्सर passenger plane को white में ही देखते है इसी प्रकार की और जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें वो वीडियो को लाइक करें